हेलो ऑफिसर्स, क्या हाल चाल है आप सभी के। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं council of ministers के बारे में। लास्ट वीडियो में हमने वाइस प्रेसिडेंट के बारे में पढ़ लिया था। तो जो भी बच्चे इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं या वो बच्चे नए हैं, तो वो अगर अपनी polity, Geography एंड History को प्रिपेयर करना चाहते हैं तो वो प्लेलिस्ट चेकआउट कर सकते हैं। आपको सारा कंटेंट एक ही जगह पर मिल जाएगा, आपको किसी और चैनल पर भागने की जरूरत नहीं है, ठीक है, या फिर आपको कहीं पर भी पैसा पे करके पढ़ने की जरूरत नहीं है, आपको बेस्ट कंटेंट मिल जाएगा, ठीक है। तो जो भी सीडीएस एनडीए की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो चेकआउट कर सकते हैं। दूसरी बात कि लास्ट वीडियो हमने वाइस प्रेसिडेंट के बारे में कवर अप किया है, तो जो भी अभी तक वीडियोस देखते आ रहे हैं तो वो लास्ट वीडियो को नहीं देखा तो वो जा-, जाकर देख सकते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक बेसिक इंट्रोडक्शन पता कर लेते हैं कि council of ministers कौन लोग होते हैं, इनके क्या काम होता है और इनके पास क्या-क्या पावर्स होती हैं। तो यहाँ पर अगर आप मुझसे पूछते हैं what who is council of minister, तो मैं सिंपल भाषा में आपको ये कहूंगा कि council of ministers, those ministers who work under the prime minister are the council of ministers, ठीक है। तो जो prime minister के अंडर में काम करते हैं उनको council of minister कहा जाता है। एग्जाम्पल में finance minister, defence minister, education minister, ये सारे मिनिस्टर्स को council of minister, यानी कि ग्रुप होता है मिनिस्टर्स का, उनके ग्रुप को कहा जाता है council of ministers, ठीक है। तो इस चीज के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। इसी के साथ हमारे, हम आगे की वीडियो को अपने स्टार्ट करते हैं। ओके, तो हम पढ़ रहे हैं council of minister, ठीक है। तो अगर मैं आपसे यहाँ पर ये कहूं कि जैसे कि मैंने आपको कहा कि council of ministers में एक ग्रुप होता है मिनिस्टर्स का और वो सारे मिनिस्टर्स prime minister के लिए काम करते हैं, ठीक है, और prime minister के अंडर में काम करते हैं, इसलिए उनको council of ministers कहा जाता है। ये बात आती है यूनियन लेवल पर। अगर मैं नेशनल लेवल पर या सेंट्रल लेवल पर बात करूं तो जो council of ministers union level पर भी होते हैं और स्टेट लेवल पर भी होते हैं, यानी कि दो council of ministers होती हैं, इस नेशनल लेवल पर भी और स्टेट लेवल पर भी, ठीक है। स्टेट लेवल पर जो council of ministers होते हैं उनको कहा जाता है यूनियन council of ministers, और स्टेट लेवल पर जो मिनिस्टर्स होते हैं उनको कहा जाता है स्टेट council of ministers, ठीक है। जिस तरह से नेशनल लेवल के जो council of ministers हैं वो prime minister के अंडर में काम करते हैं, ठीक उसी तरह से जो स्टेट council of minister है वो काम करते हैं चीफ मिनिस्टर के अंडर में, ठीक है। अब एक और बात आती है, अब आप मेरी बात को थोड़ा सा ध्यान से समझना कि मान लो अभी जैसे कि प्राइम नरेंद्र मोदी जी की गवर्नमेंट है, ठीक है, नरेंद्र मोदी जी की गवर्नमेंट है और अपना जो गवर्नमेंट का टाइम पीरियड होता है वो पांच साल का होता है, ठीक है। और मान लो दो, 2019 में बीजेपी जीत गई थी, यानी नरेंद्र मोदी अपनी सरकार लेकर आ चुके थे। अब उनका जो टाइम पीरियड पांच साल का कब पूरा होगा? 2024 में, ठीक है, 2024 में उनका टाइम पीरियड पूरा होगा। उसके बाद ऑब्वियसली फिर से इलेक्शंस होंगे, फिर से इलेक्शन होंगे मतलब फिर से एक नई गवर्नमेंट आएगी, समझ रहे हो? मतलब एक गवर्नमेंट का टाइम पीरियड पूरा हुआ, इलेक्शंस हुए और वापस से एक और गवर्नमेंट आ गई। सेम, सेम गवर्नमेंट भी आ जाती है या कोई और पार्टी जीत जाती है तो कोई दूसरी गवर्नमेंट आ जाती है, बीजेपी हो गई, कांग्रेस हो गई, इवन अगर करंट टाइम में आप देखो तो आम आदमी पार्टी भी अच्छा खासा कंपटीशन दे रही है अदर पार्टीज को, ठीक है। तो यहाँ की मैं बस इतना कहना चाह रहा हूँ कि अगर मान लो एक गवर्नमेंट गई तो इलेक्शन होके दूसरी गवर्नमेंट आ गई, तो क्या अगर आप मुझसे ये पूछो, अगर मैं आपसे ये पूछता हूँ तो क्या एक गवर्नमेंट का जब टाइम पीरियड पूरा होता है, मान लो उसके पांच साल पूरे हुए, जिस डेट को उसने अपनी शपथ ली, उस वो सरकार लीड में आई देश को चलाने के, और उसके बाद ठीक पांच साल बाद उसका टाइम पीरियड पूरा हुआ, उसके बाद क्या तुरंत दूसरी गवर्नमेंट आ जाती है? नहीं आती, कम से कम कुछ टाइम लगता है ना। मतलब पहली गवर्नमेंट का टाइम पीरियड पूरा हुआ, फिर इलेक्शंस होते हैं, वोट दिए जाते हैं पब्लिक के द्वारा, और फिर दूसरी गवर्नमेंट को चूज किया जाता है। तो उस बीच में कुछ टाइम पीरियड होता है। हम एग्जाम्पल में एक सपोज एग्जाम्पल देखें तो यहाँ पर एक महीने का टाइम पीरियड ले लेते हैं, ठीक है। एक महीने का टाइम पीरियड उन दोनों गवर्नमेंट के बीच में होता है, यानी कि पहली पुरानी गवर्नमेंट गई, दूसरी गवर्नमेंट आ रही है, उसके बीच में एक टाइम पीरियड होता है। तो अगर मैं आपसे ये पूछूं तो जो टाइम पीरियड जो बीच में रहता है दूसरी गवर्नमेंट आने से पहले पहले वाला जो टाइम पीरियड है, तो उस टाइम पीरियड में हमारे देश को कौन चलाता है? क्योंकि जब देश को चलाने वाली सरकार जो थी उसका टाइम पीरियड तो पूरा हो गया, वो तो चली गई, और प्रेसिडेंट बिना सरकार के कुछ नहीं है। मतलब प्रेसिडेंट तो क्या है, प्रेसिडेंट तो council of ministers या जो गवर्नमेंट होती है उसकी एडवाइस पर भी तो, उसकी एडवाइस पर ही तो काम करती है, ठीक है। तो प्रेसिडेंट अगर सरकार ही नहीं है तो प्रेसिडेंट को तो कोई रोल नहीं है, और सरकार जा चुकी है, तो अब देश को कौन चलाएगा? प्रेसिडेंट तो कुछ नहीं कर सकते, अब देश को कौन चलाएगा? तो उस उस टाइम पीरियड में जो बीच में एक महीने का गैप होता है, उस टाइम पीरियड में एक गवर्नमेंट होती है, टेम्परेरी गवर्नमेंट, और उस गवर्नमेंट को कहा जाता है केयर टेकर गवर्नमेंट, जो कि मदद करती है राष्ट्रपति की इस देश को उस टाइम पीरियड पे चलाने की, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना, बहुत सारे लोगों को नहीं पता होती है कि अगर एक सरकार जाती है और दूसरी सरकार आती है तो तुरंत नहीं आ जाती। मान लो 10 तारीख को, 10 अप्रैल को अगर एक सरकार का टाइम पीरियड पूरा हुआ तो क्या 11 अप्रैल को वापस से दूसरी सरकार आ जाती है? नहीं आती है। एक बीच में टाइम पीरियड होता है और उस टाइम पीरियड में वो एक टेम्परेरी टाइम पीरियड होता है, और उस टाइम पीरियड में जब तक जो इलेक्शन कमीशन है वो इलेक्शन करवाती है, दूसरी सरकार आती है, एक गैप आता है, तो उस गैप में एक टेम्परेरी गवर्नमेंट होती है जिसको केयर टेकर गवर्नमेंट कहा जाता है, और जो कि मदद करती है प्रेसिडेंट की इस देश को चलाने में, ठीक है। तो ये कंसेप्ट आप समझ गए होंगे। हम आगे चलते हैं। अब यहाँ पर एक और बात आती है council of ministers से लेके कि ये तो मैंने आपको बात बता दी कि एक सरकार जाती है और दूसरी सरकार जब आती है तो एक टाइम पीरियड आता है, तो उस गैप में कौन सी सरकार जो है इस देश को चलाती है, राष्ट्रपति की कौन मदद करता है देश को चलाने में, वो सब चीजें मैंने आपको बताई, ठीक है। अब यहाँ पर मैं सामने आप देख पा रहे होगे आर्टिकल 74 लिखा है। आर्टिकल 74 क्या कहता है? There shall be a council of ministers with the prime minister at the Head to aid and advise the president who shall in the exercise of his function act in accordance with such advices. अब काफी बच्चों की इंग्लिश अच्छी होगी तो उनको थोड़ा बहुत समझ में आया होगा, और काफी बच्चों की इंग्लिश नहीं अच्छी होगी मेरी तरह, क्योंकि मुझे नहीं समझ में आती चीजें, मैं बहुत टाइम लेता हूं कोई भी चीज समझने में, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा हुआ है ये चीज मैं आपको समझाता हूं। इसमें एक ही बात, वही बात लिखी गई है कि prime minister के नीचे तो council of ministers आती है, यानी कि या फिर और दूसरी दूसरी भाषा में मैं आपसे कहूं कि there shall be a council of minister with the prime minister, मतलब एक council of minister यानी वो ग्रुप prime minister के साथ काम कर रहा होता है, और जब भी उसे कोई भी डिसीजन लेना होता है तो कोई भी देश में लॉ लेकर आना होता है, कोई भी बिल पास करवाना होता है, तो council of ministers prime minister के साथ मिलकर एडवाइस करते हैं प्रेसिडेंट को कि ये काम करना चाहिए या फिर ये बिल लेकर आए हैं, आप इस पर साइन कर दो, ठीक है। तो यहाँ पर council of ministers prime minister के साथ मिलकर एडवाइस करते हैं प्रेसिडेंट को किसी भी काम को लेकर और उस पर सिग्नेचर करने के लिए बोलते हैं, तो प्रेसिडेंट उस चीज पर सिग्नेचर कर देते हैं चुपचाप, बिना कुछ बोले। प्रेसिडेंट का काम है सिर्फ सिग्नेचर करना और council of minister और prime minister का काम है सलाह देना प्रेसिडेंट को कि इस देश में क्या करना है, क्या चलाना है, ठीक है। प्रेसिडेंट सिग्नेचर कर देते हैं और प्रेसिडेंट अगर सिग्नेचर, देखो पहली चीज प्रेसिडेंट को सिग्नेचर करना ही पड़ेगा, अगर प्रेसिडेंट सिग्नेचर नहीं करेंगे तो वो कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशन का वायलेशन कर रहे हैं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है कि अगर prime minister और council of ministers एडवाइस करते हैं प्रेसिडेंट को कुछ भी, तो प्रेसिडेंट को उस बिल पर, उस चीज पर सिग्नेचर करने ही होंगे, प्रेसिडेंट इस चीज के लिए बाउंडेड हैं, ठीक है। ये चीज कॉन्स्टिट्यूशन में है कि प्रेसिडेंट council of minister और prime minister की दी हुई एडवाइस पर बाउंडेड है, उनको सिग्नेचर करने ही पड़ेंगे, और अगर वो नहीं करते हैं तो प्रेसिडेंट कॉन्स्टिट्यूशन का वायलेशन कर रहे हैं और इसलिए प्रेसिडेंट की प्रेसिडेंट को प्रेसिडेंट की इंपीचमेंट भी की जा सकती है, यानी प्रेसिडेंट को प्रेसिडेंट को हटाया भी जा सकता है उनकी पोस्ट से, ठीक है। ये चीज आप समझ गए होगे। नेक्स्ट हम आगे चलते हैं। अब यहाँ पर आप दो केसेस देख रहे हो, हालांकि दो केसेस यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखा मैंने, लेकिन यहाँ पर मैंने कुछ पिक्चर्स लगाई हुई हैं। कुछ पिक्चर्स क्या हैं, एक पिक्चर में मैंने आपको दिखाया है, एक पिक्चर में मैं दिखाने की आपको कोशिश कर रहा हूं केस वन में, वो ये कि यहाँ पर ये सारे मिनिस्टर्स बैठे हुए हैं इस पिक्चर में, इस पिक्चर में सारे मिनिस्टर्स बैठे हुए हैं और इन्हीं के बीच में हमारे नरेंद्र मोदी जी भी बैठे हुए हैं जो कि prime minister हैं। इनके इनके आसपास डिफेंस मिनिस्टर हो गए, होम मिनिस्टर हो गए, ठीक है, ये लोग बैठे हुए हैं और ये सारे लोग साथ में बैठे हुए हैं, ठीक है। और दूसरे केस में मैंने आपको ये दिखाया कि ये, हालांकि अगर इनको यहाँ पे अवॉइड कर दो तो यहाँ पर मैं ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि ये जो मिनिस्टर्स की पिक्चर है, यानी council of ministers की एक टेबल है, यहाँ पर सारे मिनिस्टर्स बैठे हुए हैं और इनके ऊपर prime minister बैठे हुए हैं। एक मतलब मैं आपको क्या दिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि एक तरफ prime minister सारे मिनिस्टर यानी जितने भी council of minister हैं उन सबके साथ बैठकर काम कर रहे हैं, और एक तरफ मैंने आपको ये दिखाया कि council of ministers prime minister से नीचे हैं, मतलब prime minister डोमिनेंट है, मतलब prime minister ऊपर हैं, सुपीरियर दिखाया मैंने आपको। तो अगर मैं आपसे ये पूछता हूं तो इन दोनों केसेस में कौन सा वाला केस सही है, तो आप मुझे वीडियो पॉज करके आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ इन दोनों में से कौन सा वाला केस सही है। ठीक है, अब आप वीडियो प्ले कर लो और अगर आपने कमेंट कर दी है तो ठीक है, तो मेरे हिसाब से मोस्टली लोगों ने केस टू को टिक किया होगा। केस टू को टिक क्यों किया होगा या केस टू यहां पर सही इसलिए बताया होगा क्योंकि स्टार्टिंग में मैंने आपसे ये कहा था कि prime minister is the head of council of ministers, ये चीज मैंने आपको बताई और इसीलिए आपने सही इसलिए इसको बोला होगा क्योंकि यहां इस पिक्चर में भी मैं आपको ये दिखाने की कोशिश कर रहा हूं कि prime minister को मैंने सेपरेट रखा है council of ministers से, उनके साथ में मैंने अटैच करके नहीं दिखाया। ठीक है, लेकिन अगर मैं बात करूं इंडिया की, सच क्या है सही क्या है, तो अगर मैं बात करूं इंडिया की तो इंडिया में prime minister अदर मिनिस्टर्स की तरह ही हैं और वो सेम उसी ग्रुप के मेंबर हैं। अगर मैं आपको बेस्ट तरीके से एग्जांपल देता हूं, यहां पर हेड तो मैंने जरूर बोला है कि prime minister हेड है council of ministers के, या फिर जो council of minister है वो prime minister के अंडर में काम करती है, बट ऐसा रियल रियलिटी में अगर मैं आपसे कहूं तो ऐसा नहीं है। क्यों? यहां पर मैं आपको एग्जांपल देके समझाता हूं कि मान लो एक क्लास है, एक क्लास में पचास बच्चे हैं और पचास बच्चों में क्या हुआ, उन पचास बच्चों को कैसे संभालना है, मतलब एक पचास बच्चों की क्लास है, सेम उसी तरह से सारे मिनिस्टर्स हैं जो इस देश को चला रहे हैं। ठीक है, वो तो मतलब जो क्लास में पचास बच्चे हैं और पचास बच्चों में एक टीचर ने क्या किया, एक टीचर ने क्लास मॉनिटर बना दिया। तो अब क्लास मॉनिटर बना दिया तो क्लास मॉनिटर हालांकि है तो उन्हीं बच्चों में से एक मेंबर, उन पचास बच्चों में से ही तो बिलोंग करता है। यहां पर council of ministers में मैंने नाम लिए, education minister, health minister, finance minister, defence minister. तो यहां पर भी ये prime minister जो नरेंद्र मोदी जी हैं, ये भी तो एक मिनिस्टर हैं, prime minister, ये इनके आगे भी तो मिनिस्टर लग रहा है, तो ये भी तो एक मिनिस्टर हैं, ये भी उसी आ, उसी ग्रुप के मेंबर तो हैं। हालांकि इनको प्राइम जरूर बना दिया, इनके मिनिस्टर के आगे प्राइम हमने इसलिए लगा दिया, सेम उसी तरह से जिस तरह से मैंने क्लास में एक क्लास मॉनिटर बना दिया। तो अब जब ये सारे लोग मिलकर एक सरकार बनाते हैं, council of minister और prime minister मिलकर एक सरकार बनाते हैं और इस देश को चलाते हैं, तो इनमें से क्या हुआ, जब ये पूरे एक देश को चला रहा है ये ग्रुप, तो इनमें से हमने एक, एक क्लास मॉनिटर बना दिया जिसका नाम रख दिया नरेंद्र मोदी। अब मुझे जब भी उस पूरे क्लास की कोई भी खबर चाहिए होगी, टीचर को अगर उस पूरे क्लास की कोई भी न्यूज चाहिए होगी तो वो सभी एक एक बच्चे से पूछने तो नहीं जाएगा, तो वो क्या करेगा, वो क्लास मॉनिटर को बुलाएगा और कहेगा तुम आओ और तुम मुझे इन सारे बच्चों की खबर दो कि भाई क्या चल रहा है, ये लोग क्या कर रहे हैं, शोर मचा रहे हैं, शांति से बैठे हैं या क्या अपडेट है। तो उसी तरह से, या फिर मान लो एक और एग्जांपल दूं कि नरेंद्र मोदी जी को उन सारे ग्रुप के मिनिस्टर्स ने अपने लीडर के रूप में उनको प्राइम बना दिया कि भाई हम 50 मेंबर्स हैं, इनमें से हम आपको प्राइम बना रहे हैं, आपको चूज कर रहे हैं कि अगर हमें अपनी बात टीचर से कहनी है तो हम चाहते हैं कि तुम हमारे लीडर बनो और तुम हमारी जाकर बात टीचर्स के सामने रख दो, ठीक है। तो इन देखो prime minister भी एक मिनिस्टर है, सिंपल सी बात, नॉर्मल सी बात। तो लेकिन क्या हुआ यहाँ पर अदर सारे मिनिस्टर्स ने अपने एक ग्रुप मेंबर से एक मेंबर को उठाकर उसको लीडर बना दिया, उसको प्राइम बना दिया कि तुम हमारे ग्रुप के रिप्रेजेंटेटिव हो और हमें कोई भी बात इस देश को चलाने के लिए चाहिए होगी तो तुम जाकर प्रेसिडेंट से बात करना, तुम जाकर हमारी तरफ से बोलना। तो बस उसी तरह से यहाँ पर prime minister की कहानी होती है। तो यहाँ पर prime minister जस्ट एक मिनिस्टर ही है अदर मिनिस्टर्स की तरह, ठीक है। तो यहाँ पर केस वन ही सही है। अब हम आगे चलते हैं। अब यहाँ पर तो अब जब आर्टिकल 74 मैंने आपको बताया कि आर्टिकल 74 मैंने आपको बताया कि भाई council of ministers prime minister के साथ मिलकर क्या करते हैं, प्रेसिडेंट को कुछ भी एडवाइस करते हैं तो प्रेसिडेंट को उस चीज पर सिग्नेचर करने होते हैं और प्रेसिडेंट बाउंडेड होते हैं, उनको सिग्नेचर करना ही होता है। तो आर्टिकल 74 यहाँ पर ये रिप्रेजेंट कर पा रहा है कि प्रेसिडेंट जो है एक रबर स्टैंप है या फिर एक नॉमिनल हेड ऑफ कंट्री है, यानी कि उनका कोई भयंकर जबरदस्त रोल नहीं है, वो एक नॉर्मल रबर स्टैंप की तरह ही है, ठीक है। तो वो किसके कठपुतली की तरह समझ लो, मतलब ये कठपुतली बन कठपुतली है। लेकिन यहाँ पर मैंने आपको हर जगह ये महसूस तो करवा दिया कि प्रेसिडेंट के पास कोई पावर नहीं है, मतलब पावर मतलब कि भाई वो बाउंडेड ही है, कॉन्स्टिट्यूशन ने उन्हें बाउंडेड ही कर दिया उनके एडवाइस पर, तो प्रेसिडेंट क्या कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैंने आपको ये बताया हुआ है प्रेसिडेंट के पास कुछ वीटो पावर्स भी हैं। अब अगर आप यहाँ पर आर्टिकल 74 हम वापस से एक बार देखते हैं, आर्टिकल 74 वापस से तो नहीं, लेकिन मैं आपको बस यहाँ पर यह बता देता हूं कि आर्टिकल 74 मैंने आपको बताया बाउंडेड है, लेकिन उस आर्टिकल 74 में ये चीज नहीं लिखी है कि भाई टाइम लिमिट क्या मेंशन नहीं है वहां पर। टाइम लिमिट का मतलब यहाँ पर ये है कि अगर कोई भी बिल प्रेसिडेंट के पास जाता है प्राइम मिनिस्टर और council of ministers की एडवाइस पर, तो प्रेसिडेंट को उस चीज पर सिग्नेचर तो करना होगा, बिल्कुल प्रेसिडेंट बाउंडेड हैं, लेकिन वहां पर टाइम लिमिट मेंशन नहीं है, तो वहां पर प्रेसिडेंट उस चीज को टाल सकते हैं। ये ये है प्रेसिडेंट की power. President in council of minister और prime minister को नचा सकते हैं। नचा कैसे सकते हैं कि भाई कोई बिल गया, council of minister prime minister कह रहे हैं राष्ट्रपति जी हमने आपको एक बिल भेजा था, उस पर सिग्नेचर किया आपने?
अरे कर देंगे कर देंगे, अभी हमें बुखार आ रहा है, ठीक है। फिर कुछ टाइम बीता, दो महीने बीत गए, फिर बोला कि हमने आपको एक बिल भेजा था, आप उसको देख लो, सिग्नेचर कर दो। तो उन्होंने कहा कि भाई आ, मेरे हाथ में दर्द है, मेरे चोट लग गई, मैं सिग्नेचर बाद में करूँगा। तो जब ऐसे वो बहाने टाल सकते हैं, बहाने मार सकते हैं और इनको टाल सकते हैं, तो जब भाई इन लोगों को गुस्सा आएगा, इन लोगों को बोलेंगे कि भाई हमने तुम्हें बिल दिया है, तुम हम देखते क्यों नहीं हो, ये तुम बाउंडेड हो हमारी एडवाइस पर, तो प्रेसिडेंट बोलेंगे अरे बेवकूफ हो, इधर आओ, इधर आओ, ये अगर तुम आर्टिकल पढ़ते हो आर्टिकल 74, तो इसमें आप देखो कि मैं बाउंडेड तो हूं, ठीक है, मैंने मना नहीं किया, मैं आपके ऊपर आपके बिल पर सिग्नेचर कर दूँगा, लेकिन अगर आप आर्टिकल 74 ध्यान से देखते हो तो वहाँ पर ये टाइम लिमिट का मेंशन नहीं है कि मुझे अभी सिग्नेचर करने है या दो घंटे में सिग्नेचर करने है, एक हफ्ते में सिग्नेचर करने हैं, मेरी मर्जी होगी मैं कर दूँगा, लेकिन मैंने मना नहीं किया सिग्नेचर करने से, तब ये लोग चुप हो जाएँगे। ये पावर होती है प्रेसिडेंट की, ठीक है। अब एक और बात कि यूनियन council of ministers कुछ भी एडवाइस करते हैं प्रेसिडेंट को, तो वहाँ पर ऐसा नहीं है जुडिशरी का कोई भी रोल नहीं है। जुडिशरी का रोल मतलब कि भाई दो लोग अगर एक दूसरे के कान में कोई बात कह रहे हैं तो वहाँ पर तीसरे को हक नहीं है कान कान लगाकर सुनने की कि क्या चल रहा है। जुडिशरी का कोई राइट नहीं है उन दोनों की बात सुनने का या फिर यूनियन council of minister से पूछने का कि तुमने प्रेसिडेंट को क्या एडवाइस किया है, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर मैंने council of minister तक की तो बात कर ली, अब मैं स्टेट लेवल पर भी थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग, ठीक है। स्टेट लेवल पर भी मैंने आपको बताया कि स्टेट लेवल पर भी council of ministers होते हैं यूनियन की तरह, ठीक है। और जैसे वहाँ पर प्रेसिडेंट होते हैं वैसे यहाँ पर गवर्नर होते हैं। तो वहाँ पर तो हमने देख लिया कि प्रेसिडेंट मजबूर हैं, council of ministers की एडवाइसेस पर बाउंडेड हैं, लेकिन क्या स्टेट लेवल पर भी गवर्नर गवर्नर भी बाउंडेड है council of ministers की एडवाइस पर? तो answer is no, not bounded. Governor bounded नहीं है, क्योंकि आर्टिकल 163 कह रहा है there shall be a council of ministers with the chief ministers at the head to aid and advise the governor in the exercise of his functions except in so far as he is by or under the constitution required to exercise his functions or any of them in his discretion. Discretion word को मैंने अंडरलाइन किया है, डिस्क्रिशन का मतलब समझ रहे हो, डिस्क्रिशनरी पावर। तो गवर्नर के पास डिस्क्रिशनरी पावर है। पावर कैसी कि यहाँ पर गवर्नर बाउंडेड नहीं है, उसके पास डिस्क्रिशनरी पावर है कि अगर कोई बिल जाता है तो वो बाउंडेड नहीं है, उसको बिल नहीं जचता है, वो भगा देगा, भगा जाए, मेरे को नहीं साइन करना है, मुझे तुम्हारा बिल पसंद नहीं आया, मुझे इस पर सिग्नेचर करना ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर गवर्नर बाउंडेड नहीं है। ये डिफरेंस है कहाँ, यूनियन लेवल पर और स्टेट लेवल पर। तो ये सब जब ये जब गवर्नर बाउंडेड नहीं है तो इससे यही रिप्रेजेंट होता है कि गवर्नर मोर पावरफुल है एज फ्रॉम प्रेसिडेंट, यानी प्रेसिडेंट से ज्यादा पावरफुल है। इस लेवल पर अगर देखा जाए तो गवर्नर के पास पावर ज्यादा है प्रेसिडेंट के कंपेयर में। लेकिन एक और चीज अगर हम देखते हैं प्रेसिडेंट की पार्डनिंग पावर से, तो यहाँ पर गवर्नर के कंपेयर में तो प्रेसिडेंट के पास पार्डनिंग पावर ज्यादा है एज कंपेयर टू गवर्नर, ठीक है। गवर्नर हैव डिस्क्रिशनरी पावर। और एक और बात कि गवर्नर की जो डिस्क्रिशनरी पावर है वो कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड है, बट प्रेसिडेंट की डिस्क्रिशनरी पावर जो है कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे चलते हैं, इसी के साथ हमारे आज के इस वीडियो को एंड करते हैं, ठीक है, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और गाइस अगर मैं आपकी लाइफ में वैल्यू ऐड कर पाया हूँ, आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो, तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन दबा लेना और लाइक एंड शेयर करना अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया उन बच्चों के साथ जो कि पढ़ना चाहते हैं और वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके साथ आप हमारे इस वीडियो को शेयर जरूर करना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, have a good day and bye bye.